Dharmendra के बाद अब hema Malini भी करने वाली हैं फिल्मों में किसिंग सीन। सोशल मीडिया पे इसको लेके कही है उन्होंने कुछ बातें। आइए बताते हैं आपको क्या है पूरा मामला और किस बारे में जिक्र करती हुई दिखाई दे रही हैं hema Malini. नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ प्रिया। हाल ही में जो है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में धर्मेंद्र और शबाना आजमी का एक किसिंग सीन जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में चल रहा था, इसको लेके कई सारे सेलिब्रिटीज़ ने रिएक्ट किया है। इसी के अलावा सनी देओल से लेके hema Malini से लेके कई और दिग्गज कलाकारों ने भी इस सीन को लेके अपने विचार व्यक्त किए थे। इसी बीच में hema Malini ने अपने पति के सीन को लेके रिएक्ट करा और उन्होंने कुछ बातें कही। उन्होंने कहा कि वो भी इस चीज़ को सपोर्ट करती है। आपको बता दें, करण जौहर की फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी काफ़ी ज़्यादा अच्छी गई थी। इसी के साथ इसमें जो चर्चा वाला विषय था वो ये था कि धर्मेंद्र का और शबाना की केमिस्ट्री जो कि पर्दे पे दिखाई दे रही है। इसी बीच में अब hema Malini ने भी इस किसिंग सीन को लेके अपनी चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने बताया उन्हें कैसा लगता है। एक इंटरव्यू के दौरान जब उनसे पूछा गया कि आप अपने पति के इस किसिंग सीन को लेके क्या कहना चाहती हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मुझे यकीन है कि लोगों को भी पसंद आया होगा। मैं धर्मेंद्र जी को बहुत ज़्यादा खुश देखती हूँ क्योंकि उन्हें कैमरा बहुत ज़्यादा पसंद है, उन्हें कैमरे के सामने परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसी बीच में जब वो इतने टाइम बाद परफॉर्म कर रहे हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि उनके कैरेक्टर को भी लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया होगा। इसी बीच में जब उनसे पूछा गया कि आप आने वाले वक्त में क्या आप भी स्क्रीन के सामने किसिंग सीन करना प्रेफर करेंगे, जिसको लेके hema Malini ने कहा क्यों नहीं करूँगी, बिल्कुल करूँगी, अगर ये अच्छा होगा, अगर ये अच्छे सीन की तरह अच्छी स्टोरी दिखाने की कोशिश करेगा तो मैं करूँगी, और अगर रोल की डिमांड होगी तो भी मैं करूँगी। मैटर करता है रोल और किस तरीके की स्टोरी है। सोशल मीडिया पे उनका इस एक्सेप्टेंस वाला बिहेवियर किसिंग सीन को लेके, अपनी पॉलिसी को इतने साल बाद तोड़ने को लेके कई सारी बातें चल रही हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस hema Malini की बात को लेके, कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। अपने ओपिनियन को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।